नमस्कार, महाकुंडली योग में आप सबका स्वागत है। हम सबके पास एक ऐसा खजाना है जिससे हम परिचित नहीं हैं, और वो खजाना है हमारा मन। जी हाँ, हमारे मन के बहुत सारे रूप हैं। विविध रूप वाला ये मन, विविध ज्योतियों वाला ये मन, इसके एक रूप में हमारे पास एक ऐसी जादू शक्ति है, उस जादू शक्ति का नाम हम यक्ष मन कहते हैं। इसे यक्ष भी कहा गया है। और यक्ष के विषय में भगवान कृष्ण ने कहा कि मैं यक्षों में कुबेर हूँ। कुबेर जो धन के सबसे बड़े रक्षक कहे गए हैं, धन के बहुत बड़े देवता के रूप में माने जाते हैं। क्या इस मन के अंदर बहुत बड़ा खजाना छिपा हुआ है? क्या मन के खजाने में बहुत सारी शक्तियाँ छिपी हुई हैं और ये मन यक्ष के रूप में उसकी रक्षा करता है? महाभारत में भी यक्ष प्रश्न पर चर्चा आती है। युधिष्ठिर के साथ हुए उन यक्ष प्रश्नों की कहानी कुछ इस प्रकार से थी कि एक बार जब वनवास में पांडव विचर रहे थे तो उस समय एक ब्राह्मण जोर-जोर से सहायता के लिए पुकार रहा था। पांडव लोग युधिष्ठिर समेत जब वहां पहुंचे तो उस ब्राह्मण से पूछा कि आप क्यों इस प्रकार से प्रलाप कर रहे हैं, आपको क्या कष्ट हुआ है? तो उस ब्राह्मण ने ये बताया कि मेरी मंथनी, अग्नि को प्रकट करने वाली जो मंथनी है, उसे एक हिरण गलती से ले भाग चुका है। मंथनी जिससे यज्ञ की अग्नि प्रकट की जाती है, दो लकड़ियां होती हैं अरण्य की, उनसे मंथनी बनाई जाती है, उसमें कुश रखकर उससे अग्नि प्रकट की जाती है उसके घर्षण से, और उसी अग्नि से अग्निध्यान अग्निहोत्र होता है। वो ब्राह्मण ये कहने लगा कि मेरे दैनिक यज्ञ का कहीं लोप ना हो जाए, इसलिए मुझे उस मंथनी की आवश्यकता है जो मैंने एक वृक्ष पे टांग दी थी, और एक हिरण कहीं से देवयोग से वहां आया और वो अपने को खुजली करने के लिए उसे रगड़ने लगा वृक्ष के सहारे, और उसकी कंपन से रगड़ने से वृक्ष की जो टंगा हुआ था मंथनी, वो उसके सिंग में जाकर गिर गया और सिंग में ही अटक गया, और वो घबरा कर कहीं भाग चला है और मैं उसे खोज रहा हूँ, वो मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। तो कृपया करके मेरे यज्ञ का कहीं लोप ना हो जाए, मेरे अग्निहोत्र का कहीं लोप ना हो जाए, क्योंकि बिना मंथनी के अग्नि के यज्ञ वो नहीं करते थे। आजकल साधारण से हम माचिस या और प्रकार से अग्नि प्रकट करते हैं, परंतु वैदिक साधना में विशेष रूप से मंथनी से ही अग्नि को प्रकट किया जाता है। तो उसके यज्ञ का लोप ना हो, इस बात को ध्यान में रखते हुए युधिष्ठिर ने विचार किया और सभी भाइयों को आदेश दिया कि उस हिरण को खोजा जाए और वो मंथनी को वापस इस ब्राह्मण को लिया जाए, क्योंकि इसके धर्म का लोप ना हो तो इसकी भी हमें रक्षा करनी चाहिए, ये हम क्षत्रियों का कर्तव्य है। पांडव खोज में निकले, बहुत दूर भटकने के बाद जब उन्हें हिरन नहीं दिखाई दिया, तब उन्होंने प्यास लग रही थी तो उन्होंने देखा कि पास में कहीं बहुत सारे पक्षी हैं, आवाज़ आ रही है तो वो वहाँ जाकर पानी लेने के लिए एक एक करके गए। संक्षिप्त में कहानी ये है कि एक एक करके वहाँ पर जब वो पहुँच रहे थे, तब एक अज्ञात स्वर ने उनको रोका पानी पीने से, कहा कि पहले मेरे प्रश्नों का उत्तर दो। पानी वो पीने लगे, बिना प्रश्नों के उत्तर दिए तो वो पानी पीकर अचेत हो गए। एक एक करके जब सभी भाई वापस नहीं आए तो फिर युधिष्ठिर गए तो वही स्वर सुनाई दिया। युधिष्ठिर ने उनके एक एक प्रश्नों का उत्तर दिया और वो प्रश्न यक्ष की तरफ से पूछे गए थे। यज्ञ जो अदृश्य थे, अज्ञात थे। अब आते हैं यक्ष मन पर। हम मन से संसार को भोगते हैं, हम मन से दान करते हैं, हम मन से ही तप करते हैं, मन से ही अग्निहोत्र किया जाता है। यजेता स्वर्ग कामा, कि स्वर्ग की कामना के लिए यज्ञ किया जाए, धन की कामना के लिए भी यज्ञ किया जाए, राज्य ऐश्वर्य की कामना के लिए भी यज्ञ किया जाए। तो अग्निहोत्र जिस बुद्धि से, जिस मन से, जिस अंतः प्रेरणा से किया जाता है, वह यक्ष मन है। जिसके द्वारा यज्ञ किया जाता है, जिसके द्वारा तपस्वी लोग तपस्या करते हैं, जिसके द्वारा मनीषी लोग विद्या का मनन करते हैं, नई नई टेक्नोलॉजी खोजते हैं, नित्य अग्निहोत्र करते हैं, वह मेरा मन यक्ष मन है। और ये अपूर्व मन कहा गया है। ये न कर्माण्य पशो मनीषिणो यज्ञे कृण्वन्ति विदथेषु धीराः यदपूर्वं यक्षमन्तः प्रजानां तन्मे मनः शिव संकल्पमस्तु, कि वह मेरा मन शिव संकल्प वाला हो जाए। अर्थात ये जो यक्ष मन है, जो धीरता को प्राप्त होता है, धीर पुरुष लोगों को प्राप्त होता है, जो भीतर से बहुत डेप्थ लिए हुए है, जो बहुत सी विद्याओं को खोजने के लिए सामर्थ्यवान है, जो यज्ञ करने के लिए हमेशा प्रेरित रहता है, जो अग्नि की उपासना को जानता है, जो अग्नि के प्रति समर्पित है, वो यक्ष मन है। और वही खजाने का सर्वोत्तम रक्षक है। वो हमारे भीतर पुण्य कर्मों को प्रेरणा देने वाली शक्तियों को, उन संस्कारों को रक्षित करता है, इसलिए वो यक्ष मन है। रात्रि को सोते समय हम इस यक्ष मन से शिव संकल्प करें। मन के इस तल पर भी जाकर हम संसार के पदार्थों को नहीं, सभी भौतिक विद्याओं को उत्पन्न करने वाले और इस पंचभूत को उत्पन्न करने वाले शिव को संकल्पित करें। शिव यानी शांत, जो संसार का प्रलय करता है वो शांत है। अपने चित्त को हम उस शांत अवस्था तक ले जाएं, हमारा मन शिव के प्रति संकल्पित हो जाए, हमारा मन शांत हो जाए। इसी भाव को इस मंत्र से हमें भीतर आत्मसात करना है। छांदोग्य उपनिषद में भी एक कथा आती है। आरुणि का पुत्र श्वेतकेतु जब पांचाल देश के विद्वानों की सभा में गया, वहां पर प्रवाहण नाम का एक ऋषि थे, उन्होंने उस श्वेतकेतु से पांच प्रश्न पूछे जो बड़े ही दार्शनिक थे, बहुत गूढ़ अर्थों वाले थे। श्वेतकेतु ने कहा कि मैं इन सब का उत्तर नहीं जानता, मेरे पिता ने मुझे इस विषय में कोई उपदेश नहीं किया। तब उन्होंने कहा कि जब तुम इन पांच प्रश्नों का उत्तर नहीं जानते तो तुम अपने आप को शिक्षा प्राप्त की है ऐसा क्यों कहते हो? तो श्वेतकेतु वापस पिता के पास आए और उनसे वही प्रश्न कहे। तो पिता ने भी कहा, यदि मैं इन प्रश्नों का उत्तर जानता तो मैं अवश्य तुम्हें बतलाता। फिर आरुणि जयबली नामक राजा के पास गए और उनसे उन प्रश्नों का उत्तर जानना चाहा। तो राजा ने कहा कि तुम कुछ और धन ऐश्वर्य मांग लो, तो इन प्रश्नों को छोड़ दो। परंतु आरुणि ने कहा कि नहीं, मुझे इन्हीं प्रश्नों का उत्तर चाहिए। तब राजा जयबली ने कहा, तुम्हें इस बात का आश्चर्य हो रहा होगा कि ये विद्या, आध्यात्मिक विद्या, ब्राह्मणों से पहले क्षत्रियों के पास कैसे आ गई। उनका उत्तर देते हुए गीता के एक श्लोक अग्नि ज्योतिरः शुक्ला षण्मासा उत्तरायणम तत्र प्रयाता गच्छन्ति ब्रह्म ब्रह्मविदो जनाः, इस श्लोक को समझें। उन पांच प्रश्नों में मुख्य रूप से यह पूछा गया था कि जीवात्मा किस लोक को प्राप्त होते हैं मृत्यु के उपरांत और किस मार्ग से वो वापस संसार में आते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर देते हुए जयबली ने उन्हें समझाया कि जो अग्नि की उपासना करते हैं, तप करते हैं, वो अग्नि को प्राप्त होते हैं। अग्नि की ज्योति को प्राप्त कर कर वो जो दिन में जो प्रकाश है, उस प्रकाश का जो देवता है उसको प्राप्त करते हैं। और उसके बाद जो शुक्ल पक्ष है, चंद्रमा की दो गति हैं, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष। एक में शुक्ल पक्ष में चंद्रमा नित्य प्रतिदिन प्रतिरात्रि अपनी ज्योति को बढ़ाता रहता है और पूर्णमासी में पूर्ण हो जाता है। दूसरी कृष्ण पक्ष जिसमें प्रतिदिन एक एक कला घटती है, प्रकाश घटते घटते और अमावस्या में पूरी तरह से लुप्त हो जाता है। तो जो अग्नि की उपासना करते हैं, तप करते हैं, वो ज्योति को प्राप्त होते हैं, वो दिन के अभिमानी देवता को प्राप्त होते हैं और शुक्ल पक्ष के देवताओं को प्राप्त होते हैं। उसके बाद उत्तरायण, उत्तरायण में छह महीने सूर्य उत्तर की तरफ बढ़ता है। उस उत्तरायण के जो देवता हैं वो साधक फिर उन उत्तरायण के देवताओं को प्राप्त होता है, उनकी स्थिति को प्राप्त होता है। उत्तरायण के बाद वो संवत्सर के देवता को प्राप्त होता है। संवत्सर को प्राप्त होने के पश्चात वो आदित्य को प्राप्त होता है, क्योंकि आदित्य से ही संवत्सर चलते हैं। बहुत प्रकार के संवत्सर होते हैं। देह छूटने के समय जो भी संवत्सर के देवता होते हैं उन देवताओं को वो प्राप्त होता है। संवत्सर के देवताओं से आदित्य के देवता को, आदित्य से वो चंद्रमा को प्राप्त होता है, चंद्रमा से विद्युत शक्ति को प्राप्त होता है। विद्युत देवता को प्राप्त होने के बाद वहां पर एक अमानव पुरुष के दर्शन होते हैं और वह अमानव पुरुष ब्रह्मा से उस साधक को मिला देता है। ये गति कही गई कि जो अग्नि की उपासना करते हैं, अग्नि अर्थात परमात्मा रूपी ज्योति की जो उपासना करते हैं, जो संसार को उत्पन्न करने वाली स्व अग्नि की उपासना करते हैं, अग्निहोत्र के साथ साथ लौकिक कामनाओं के साथ साथ जो परमात्मा का भी चिंतन करते हैं, परमात्मा को भी लक्ष्य करते हैं, इस पंचभूत संसार को प्राण से उत्पन्न और प्राण को अग्नि तेज से उत्पन्न मानते हैं। इसलिए शयन से पूर्व यह मेरा यक्ष मन शिव संकल्प वाला हो, परम योग स्थिति को प्राप्त होने वाला हो, परम उच्च अवस्था को प्राप्त होने वाला हो, परम शुद्ध गति को प्राप्त होने वाला हो, जहाँ से जीव लौट के नहीं आता, जहाँ वो पूर्ण हो जाता है, पूर्ण तृप्त हो जाता है, ऐसे ही मेरी रात्रि पूर्ण तृप्ति वाली हो। इस मार्ग से जीव मुक्त अवस्था को प्राप्त होता है, आनंद की अवस्था को प्राप्त होता है। इसलिए सोते समय इस यक्ष मन से संकल्पित जो शिव है, वो शिव मन को शुद्ध करता हुआ, शांत करता हुआ, स्वयं अपना ही रूप देता हुआ, शिव रूप देता हुआ हमें पूर्ण विश्राम दे, पूर्ण शांति दे, जिससे हमारी नींद सुखद हो, जिससे हमारा अंतर्मन पवित्र हो, दिव्य हो, शांत हो, ओजस्वी हो। इसलिए समय का सदुपयोग करें, समय की प्रतीक्षा ना करें। जो सोचा है उसे तुरंत अविलंब निर्णय करें, संकल्पित करें और रात्रि को सोने से पूर्व अपनी सब इच्छाओं को परमात्मा के और समर्पित कर दें और मन को बार-बार छह बार कम से कम और शिवोहम का जाप करते रहें। धन्यवाद।